काउंसलिंग ये शब्द आपने बहुत बार सुना होगा, खासकर जब एडमिशन का समय होता है तो। और फिर बहुत सारे स्टूडेंट के मन में ये डाउट होता है कि काउंसलिंग क्या होती है, काउंसलिंग का प्रोसेस क्या है, इसे कैसे करते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ये काउंसलिंग क्या होती है और काउंसलिंग में क्या-क्या होता है। देखो, काउंसलिंग दो तरह की होती है, एक मेडिकल टर्म में होती है और एक एडमिशन से रिलेटेड होती है। तो मेडिकल टर्म वाला हम बात नहीं करेंगे, हम लोग इसमें एडमिशन से रिलेटेड काउंसलिंग के बारे में बात करेंगे कि इस काउंसलिंग में क्या होता है, क्या करना होता है, इसका प्रोसेस क्या है। तो अगर आपको भी पूरी जानकारी चाहिए तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीडियो को पूरा देख लेने के बाद आपको कोई डाउट मन में नहीं रहेगा, आप पूरी तरीके से समझ जाएंगे कि काउंसलिंग क्या होती है। तो दोस्तों, सब कुछ जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। मेरा नाम है आयुष और आप देख रहे हैं Ayush arena YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखो गाइस, काउंसलिंग खासकर जैसे कि मैंने बताया कि एडमिशन के समय ये शब्द ज़्यादा सुनने को मिलता है। तो अगर हम लोग एकदम आसान शब्दों में समझे कि काउंसलिंग क्या है, तो देखो गाइस, काउंसलिंग एडमिशन प्रोसेस का एक हिस्सा है, एक पार्ट है। अब बारी आती कि काउंसलिंग में क्या-क्या होता है। तो देखो, काउंसलिंग में आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो सबमिट करने होते हैं। पहले तो काउंसलिंग ऑफलाइन होती थी, लेकिन अब बहुत जगह पे काउंसलिंग ऑनलाइन भी होती है। चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, कुछ भी फर्क नहीं पड़ता। काउंसलिंग का सीधा सा मतलब होता है कि आपको अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने होते हैं। अब जैसे कि मैंने बोला कि काउंसलिंग में आपको अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं, तो आपके मन में एक सवाल आया होगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, मैं आपको पूरी लिस्ट बता देता हूं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स तैयार रखने होंगे ताकि काउंसलिंग के समय में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अगर ऑनलाइन काउंसलिंग हो रही है तो आप डायरेक्ट वेबसाइट पे जाके अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करेंगे। अगर ऑफलाइन काउंसलिंग हो रही है, यानी कि आपके कॉलेज में काउंसलिंग हो रही है, तो दोस्तों सारे जो भी मैं डॉक्यूमेंट्स बताऊंगा उसकी हार्ड कॉपी, फोटो कॉपी आपको लेके वहां पे जाना होगा। आप ओरिजिनल भी रख सकते हैं क्योंकि बहुत जगह पे ओरिजिनल की भी जरूरत होती है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं। तो देखो गाइस, जो सबसे पहला डॉक्यूमेंट्स है, आपको अपनी हाई स्कूल की मार्कशीट चाहिए। अगर मार्कशीट है तो मार्कशीट, सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट, दोनों चीज़ जरूरी है। उसके अलावा आपको इंटर यानी कि क्लास ट्वेल्थ की भी मार्कशीट सर्टिफिकेट चाहिए। उसके अलावा दोस्तों आपका आधार कार्ड चाहिए। आधार कार्ड में आपका नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि कई बार होता है कि नंबर वेरीफाई होता है, खासकर ऑनलाइन में ये प्रोसेस होता है। तो अगर आपका आधार कार्ड से नंबर लिंक नहीं है तो नंबर लिंक करा लीजिए ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। उसके अलावा दोस्तों आपका इनकम सर्टिफिकेट चाहिए, यानी कि आय प्रमाण पत्र आपका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, सभी काउंसलिंग में ये लगता ही है। उसके अलावा आपका कास्ट सर्टिफिकेट भी चाहिए, ये भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट अपना समय से पहले बनवा ले। बहुत जगहों पे डोमिसाइल भी लगता है, यानी कि मूल प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र जिसे कहते हैं, तो ये भी ज़रूरी है।
उसके अलावा दोस्तों आपका एडमिट कार्ड भी जरूरी होते हैं, क्योंकि अगर आप ऑनलाइन काउंसलिंग करते हो तो एडमिट कार्ड की डिटेल भी उसमें देनी होती है, इसीलिए अपना एडमिट कार्ड संभाल के रखें। उसके अलावा आपकी फ़ोटो लगेगी, आपका साइन लगेगा, आपका थंब इंप्रेशन बहुत जगह पे लगता है। इसके अलावा दोस्तों आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट लगता है। इसके अलावा आपकी टीसी लगती है। टीसी में कई बार आपको थोड़ा सा टाइम दे दिया जाता है, लेकिन कोशिश कीजिए कि आप समय से पहले भी टीसी अपने स्कूल से निकलवा ले ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। उसके अलावा अगर आपकी पढ़ाई में गैप हो चुका है तो कई बार एफिडेविट भी बनता है, यानी कि हलफनामा भी बनता है। तो आप इसके बारे में पहले से जानकारी पता कर ले कि एफिडेविट बनवाना ज़रूरी है कि नहीं है। अगर ज़रूरी है तो पहले से ही आप बनवा सकते हैं। आप कैसे पता करेंगे? आप अपने कॉलेज में पता कर सकते हैं। उस कॉलेज में जो स्टूडेंट पहले से पढ़ रहा है आप उनसे पूछ सकते हैं कि क्या एफिडेविट की जरूरत होती है कि नहीं होती है, अगर आपका ऑफलाइन हो रहा है तो। अगर आपकी काउंसलिंग ऑनलाइन हो रही है तो वेबसाइट पर ही आपको पूरी डिटेल दी गई होगी कि एफिडेविट ज़रूरी है कि नहीं, और अगर ज़रूरी है तो उसे कैसे बनाना है, ये आपको पूरी डिटेल वेबसाइट पर ही मिल जाएगी। इसके अलावा ऑनलाइन काउंसलिंग में बहुत बार आपको कॉलेज नेम और कोर्स भी चुनने को मिलता है। ये खासकर ऑनलाइन काउंसलिंग में होता है क्योंकि आपकी रैंक जैसी आती है उस अकॉर्डिंग आपको कॉलेज चुनने को मिलता है। मोटे मोटे तौर पर यही सारे डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा और भी कोई डॉक्यूमेंट्स होता है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए ताकि और भी लोगों को हेल्प मिल सके। अगर आपको ये वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, और एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर से चेक कीजिए, बहुत काम की वीडियो आपको वहां पे मिलेगी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।